Hello Everyone, So, काफी लोगों को ये नहीं पता कि Facebook के Ad Account की Terms and Condition कैसे Accept करते हैं हम अपने Mobile से अगर हमारे पास Laptop नहीं है, तो हम अपने Mobile से भी Ad Account की Terms and Condition को Accept कर सकते हैं और अगर हम उनको Accept नहीं करते हैं, तो हमारा Ad कभी भी Approve नहीं होता है तो सबसे पहले हम Google को Open करेंगे and Google Open करने के पाद यहां Desktop साइट पे हम Touch कर देंगे See, यहां Desktop साइट पे आपको इसको Touch करना है और अपना Facebook जो है वो आपको यहां पे Open करना है www.facebook.com उसे Open करने के बाद में आपको Login करना है आपना Facebook का ID और Password डालके उसके बाद आपको यह जो Plus वाला Sign है आपको इस पे Touch करना है Plus वाले Sign पे Touch करने के बाद आपको Add पे Touch करना है और जैसे ही आप अपना Add पे Touch करते हो आपको कुछ इस तरीके शे सो इसके बाद जाना है आपको यह सबसे लास्ट में त्री लाइन्स पे यहां जाने के बाद में आपको यहां create add को select करना है create add को select करने के बाद आपका page होगा वो आपको show कर जाएगा अपने page को select करना है page को select करने के बाद आपको get more message और उसके बाद में आपको यहां एक notification दिखाई देगी the avoid description to your add campaigns please review and accept our policy as soon as possible तो आपको यहां review now पे जाना है उसके बाद जाने के बाद आपको यहां से उनके policy जो है उनको आपको यहां पे accept करना है यहां नीचे blue color की line पे touch करके I accept तो यहां पे जो मैंने उनकी जो terms and condition है उनकी जो policies हैं मैंने उनके accept कर लिया है और इनके accept करने के बाद में मैं वापस आ जाती हूँ अपने advertisement पे तो अब यहां जब मैं वापस आई तो आप मुझे यहां कोई भी policies को accept करने की notification नहीं आ रही है आप बस मुझे अपना campaign create करना है चाहे तो वो facebook ad messenger से जो app है उससे कर सकते हो और directly आप जैसे करते हो वैसे कर सकते हो तो policies accept करने के लिए आपको www.facebook.com पे ही आना है और आपको यहां त्री dots पे जाके desktop sign को open करना है और अगर वीडियो में कुछ भी समझ में ना आए तो प्लीज आप मुझे comment करके बता दीजिए बाकी की चीज़े में आपको फिर से clear कर दूँगी Thank you so much, bye bye